Hello everyone, welcome to academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में जानने वाले हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या होता है, क्योंकि भारत के पॉलिटिक्स में बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है। गुजरात में अभी हाल ही में चुनाव होने वाला है, वहाँ पे गुजरात की समिति गठित करके यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने की बात चल रही है। इसमें पॉलिटिक्स कांग्रेस, बीजेपी, आम आदमी पार्टी इसमें पॉलिटिक्स भी कर रही हैं। तो आज जानेंगे कि इसमें यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या होता है, कैसे लागू होगा और यह किस किस देश में लागू है, इसका मुख्य उद्देश्य क्या होगा। आइए जानते हैं। उससे पहले आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट किए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप लोग बता दूं, बहुत सारे आर्टिकल आप लोग को पढ़ने को मिल जाएंगे। यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या होता है ये आप लोग को बता दूं, आर्टिकल जो है द हिंदुस्तान लाइव हिंदुस्तान का है। आप लोग बता दूं, गुजरात में इस साल के अंत में होने वाले विधानसभा चुनाव में राज्य के बीजेपी सरकार ने शनिवार को समान नागरिकता संहिता यूसीसी लागू करने के लिए एक समिति गठित करने, गठित करने का फैसला किया है। गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? भूपेंद्र पटेल के नेतृत्व वाली कैबिनेट ने शनिवार को ही मंत्रिमंडल बैठक में समिति के गठित करने का प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इसी के साथ देश में अब एक बार फिर से यूनिफॉर्म सिविल कोड की चर्चा फिर से शुरू हो गई है। आइए जानते हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या होता है और क्या यह इसकी मांग क्यों तेजी से हो रही है। आप लोग बता दें, यूनिफॉर्म सिविल कोड जो होता है यानी समान, यूनिफॉर्म सिविल कोड मतलब यानी समान नागरिकता संहिता का मतलब है कि सभी नागरिकों के लिए एक समान नियम, यानी जितने भी नागरिक हैं सभी के लिए एक समान नियम, यानी भारत में रहने वाले हर नागरिक के लिए एक समान कानून होगा, फिर वह चाहे किसी भी धर्म जाति का हो या इसका, इसका कानून के लागू होने पर शादी, तलाक, जमीन जायदाद के बंटवारे सभी एक समान ही कानून लागू होंगे, जिसका पालन सभी धर्मों के लोगों को अन-, करना अनिवार्य होगा। यानी सभी के लिए एक कानून यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब होगा। आप लोग बता दो इनमें कौन-कौन से देश लागू, इनके द्वारा कौन-कौन से देश हैं जो यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू किए हैं। दुनिया के कई देश इस तरह के कानून लागू हैं। अमेरिका, जिसमें सबसे बड़ा देश है अमेरिका, आयरलैंड, बांग्लादेश, मलेशिया, तुर्की, इंडोनेशिया, सूडान, इजिप्ट जैसे कई देश हैं जहां पर एक समान नागरिकता संहिता कानून लागू है। भारत में एक समान नागरिकता संहिता लागू नहीं है। यहाँ अधिकतर निजी कानून धर्म के आधार पर तय किए गए हैं। कुछ मामलों को छोड़कर हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध के लिए व्यक्तिगत कानून है। कई मामलों में मुसलमानों और ईसाइयों के लिए भी अपने कानून हैं। मुसलमानों का कानून शरीयत पर आधारित है, जबकि बाकी धर्म समुदाय कानून संसद के संविधान पर आधारित है। और आप लोग बता दूं, बीजेपी के एजेंडे में भी है यूनिफॉर्म सिविल कोड। जब वह घोषणा पत्र जारी करती है 2019 में भी जब घोषणा पत्र जारी की तो वो खुद बोले थे कि पूरे भारत में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू किया जाएगा, यानी उनके घोषणा पत्र में भी यूनिफॉर्म सिविल कोड का जिक्र किया गया है। आप लोग बता दूं, यूनिफॉर्म सिविल कोड का अहम बिंदु कौन-कौन से होते हैं। पहला बिंदु जो है, समान नागरिकता संहिता कानून को अगर लागू किया जाता है तो इससे विवाह, विरासत, उत्तराधिकारी समेत कई मुद्दों से संबंधित कई ऐसे जटिल कानून को सरल बनाएगी। बहुत बड़ी बात है। यूनिफॉर्म सिविल कोड को एक समान सही सभी नागरिकों पर लागू होंगे, चाहे वह किसी भी धर्म में आते हैं या फिर विश्वास रखते हों।
थर्ड है, सिविल कोड को अगर लागू किया जाता है तो वर्तमान में मौजूदा व्यक्ति को कानून खत्म हो जाएंगे। यही वजह है कि ध-, कुछ धर्म विशेष ओर से कानून का अक्सर विरोध किया जाता है। ठीक है, यानी तीन प्रमुख बूंदे हैं जिसमें आप लोग को सिविल कोड से बहुत कुछ सरल उपाय देखने को मिलेगा। आप लोग को यह वीडियो कैसे लगी, आप लोग इस यूनिफॉर्म सिविल कोड से क्या राय रखते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा।